आप कोशन निवाट फायफ थर्डार्वान रहें हैं वरस वाले केज में तीन प्रचन को एक कर वा ओमा सबसे पहले को इंबार PO익 कर्वाऊंगा ढलए सवाल एक साथ ही सालिटाब हो सबसे पहले आप्को पूशन 9 नाइन अब को सब को एक साथ पिक करने हैं आपने कोई भी आप वर्ड लेलो यार कॉंसेट से में क्योंकि सब वर्ड समें लेटर रिपीट हो रहे हैं तो सबसे बड़ा वर्ड जो उसको हम ले ले लेते हैं पार्ट नमबर दू लिखा वैं पहरा ले लो ग्राम इस तरह याद तोरो कभी भी स्वेलिंग पूलों गें पहरा लेलो ग्राम आप ने इनको अर्रेंज करने हैं और इस पर इंप्राइड है कि कोई मतलब बने ना बने बस आपने रेंज करने हैं तो अब आप क्या करोगे बाकी बाट आपको खुद कर लेना क्योंकि सब वर्ड जो है ना उनमें रिपेटिशन हो रही है देखो ऐसे वर्ड जिसमें कोई लेटर रिपीट नहीं हो रहा होगा उसमें अर्रेंजमेंट कैसे निकालो कि कोई मसला नहीं है जितने लेटर से उतने ही आपके पास अगर आपको बोले जाएं सब्सक्राइब को आपस में अरेंज करना है एसा वाला केस निए कि कुछ लेटर आपने सबको एक साथ एक तरीके होंगे 5 फेक्टोरियल नहीं तरीके सब्सक्राइब अरेंज कर सकते हो लेकिन यहां पर एपिटिशन है रिपीटिशन नहीं जो आप लिए प्टपर देते हैं यहांपी एक अपर गोर्दिशन का मतलब कि लेटर रिपीट हो रहे हैं लाइक हैं यह आप कहलो कि एक नवा तरफा यूज पचास यूज लो लेकिन यह वाले केस नहीं इसमें एक ओ तीन दफा ही हाई रहे हैं तो आप क्या करोगे हैं आप अपना अब लिखो नंबर ओफ अब तेरा का मतलब अब तेरा लेटर्स हैं लेकर उसमें से कुछ सेम भी हैं तो से मैं कंसीडर करते हैं पी जो है वह एक की दफार है ए को तेका है नम्बर ओफ एस एस कितने एक दो- तीन रिपेट हुरा है नम्बर ऑफ आर क्या है दूसरी कि दफार हैं उसमेर दो दफ़ः एर नमबर ऑफ ऑफ has तो टोटल अपर लिख दी यह फिर आपने बताया जो अब टोटल अरेंजमेंट आप किस तरह निकालोगे सब्सक्राइब मेरा किसी और मॉड में है अच्छा उपा लिको 13 मेरे कल्कुर्टर में फैक्टोरियल को बटन कहां पर है इस वह इसको अब इसको अब लिखो टाइम जाया करो जब पता है तो यह आंसर तो अल्ला खेर करें बहुत ही बड़ा है इतने ज़्यदा बना सकते हो एट सिक्स फोर एट सिक्स फोर जीरो जीरो अगर मैं अपना देशी सिस्टम यूज़ करूं तो कॉमा दो डिजिट बार्स लगाते हैं तो यह कितना बनेगा यह बनेगा आठ कडोड सिक्स्टी फोर लैक इटिस सिक्स थाउजन जबके अंग् सिस्टम में होगा 86,486,400 यह आपका अंसर आ जाएगा अब कुछन नाइक के बाकी पार जोएंगा आपको प्राइक कर ले ना मैंने बता है उसमें सब में कुछ ना को रिपीट हो रहे हैं जितने दरफा रिपीट हो रहे हैं को डिवाइट गरना और को नियाज नाम नहीं क वर्डापा गिवन यह वर्डापा गिवन यह मैं थिमाटिक्स मेरा वैसल अच्छा तो सबसे पहले इस वर्ड के बारे चेक्राइए इसका डटा बनाते हैं टोड़ल कितने लैटर नवर ओफ लैटर कितने हैं इसके अंदर एक दो तीचार पांच छे साथ आठ नाओ दस 111 सबसेड़ और रहा है एक दफ़ा और दो दफ़ार है तो नमबर ऑफ इस विकितने अंदर है तो सबसे पहरा सवाल यह था कि इसके अरेंजमेंट कितनी बनेंगी बच्चों इसका आंसर बात में लिख देंगे कि आंसर आ रहा है आप दूसरा क्या है कि हा-noty और भी जिसका पैले लेंटर टी ओगा क्विए अरेंजमेंट और सब्सक्राल्ब में होता है पैस कर देंग्न उसकोकर कहते हैं कि इसे नंबर्स और सबस्ट जो जो सी से बिगिन कर रहे हैं इसमें क्या होगा तो देखो सबसे पहले सी से स्टार्ट होना है तो सी तो फिक्स कर दिया आप पीछे एक दो तीन चार पांट छे साथ आट नो तस दस बंदेंगे पीछे सी आपका फिक्स होगा है ठीक है मतलब यह वाली पुजिशन जो है यह आ आप यूज नहीं बर सकते हैं अब बाकी आपके पर आपके प्याद क्या बचे हैं कितने अरेंजमेंट बची है तो सी के बगार आप लिख दो फॉर इंप लिखो एम ए पी एच ए एम ए टी आई एस फॉर इस आपनी मैंने एक अरेंजमेंट लिखी हुए यहां पर कि एक लिखेंगे आपने फिक्स कर दिए आपके पासी ऐलफाबेट बचेंगे अब इसका बने लिखेंगे अगर आप देखो यहां पर कितने बनेंगे इसका टोटल नमबर इसपार इसी में अब कितने बनेंगे 10 है क्या इस नमबर आफ वह नुभी दो है इसी तरह नमबर तीज वह भी दो है क्योंकि यह वारी चीज उपपर भी दो थी सी तो रिपेट नहीं हो रहा था तो सी अभी भी अपनी जगा पर बागी डेटा तो वही बना है बस आप फर्क यह होगा कि जब आम नंबर ऑफ अर्रेंजमेंट निकालोंगे नंबर ऑफ और अर्रेंजमेंट अब उत्पर आएगा थेंफंटोरिल या नीची होगा पॉट्रील दूतिवन फ्रेक्टोरियट याँप लिख देना के यह वन आफ दारेंजमेंट यह मतलब यह मैं कोई फिक्स बात नहीं हो रही यह वन आफ दारेंजमेंट को आपने आपस में करना है इसी तरह नबर आफ यहां पर कोई एक लिख दे थे आपने स्टार्ट करना थी तो फिक्स हो गया अब दो तीन चार पांच छे साथ आठ नाओ दस आपने एंपूट कर दिया एपूट कर दिया एज की एम एटी आई सी एस एक जो है वह आपका फिक्स होगे अब बागी दस बजेंगे अब यहां पर थोड़ी चेंजिंग क्या चेंजिंग होगी नंबर ओफ लैटर्स हो दैस अभी भी दो है नंबर ओफ एम अभी भी दो हैं लेकं अब नबर आफ टी दो नहीं आ रहे ती एक है मतला जिन दस लैटर्स को आपने आरेंज करना है आपस में उसमें टी रिपीट नहीं हो रहा क्योंकि एक तो तो च्छेंड नहीं है ना आपने आपने बागी उनको और वहाँ उसमें तो मसला नहीं इसको इस नुबर में आप अपसे कर रहें हो रहें इंद स्कॉंपिट नहीं हो रहा है तो अब यहां पर नंबर और ऑफ और तो जाएंगी सब्सक्राइब है कि उसके पद आखरी केस क्या लिखा है इन हाव मैनी ओफ दैम कॉंसुनेंट्स विल अकर टुगैदर यह काफी मशूर सवाल भी आप पुशन नमबद सिक्समें देखोगे कि ऐसे जिसमें सबस्क्राइब कॉंसुनेंट्स तो कॉंसुनेंट्स तो यहां पर तो कोई बना तक आपको बात समय जाते हैं आप कॉंसुनेंट्स होते हैं यह जिसके लावा सारे इंगे तो रहना बोला है कि उनको आपने चेंटा नहीं है वाविल जो हैं वालग भी हो सकते हैं वह गतातों अलग कैसे हों और जो जो इस उनको हम ग्रूप बना देते हैं ताई कर देते हैं आपस में तो सबसे पहले में पिर में क्योंकि में दोदफ आ रहे ना तो मैं एक साथ आपनोंगे लिख वार सबसे पहले और दोदफार है फिर आई है यह की दफार है फिर आई है यह है यह हो गए चे तो कम कर दी दस कर दी है तो इस वाले जो आपके पास मैतमाटिक से इसके अंदर साथ जो हैं वो कॉंसोनेंट से जबके चार जो हैं वो बॉबल से अब उन्हें बोला है कि इस पूरी चीज को नहीं ग्रूप एक साथ हैं तो आप डिफरेंट में आपको अर्रेंजमेंट बताता हूं पहला अब हमेशा एक साथ आएंगे एक और फिर होगा अब यह एक वर्ड मैंने आप लोंके साथ हैं एक वर्ड फिर एक वर्ड यहां पर तीन यहां पर लेकिन एक ऐसा वर्ड होगा जिसमें ए ए लिखा है फिर आ रहा है फिर आई आ रहा है तो यहां पर सबसे पहले तो आप दो बाते अब दर्फ करोगे कि अगर आप इस डब्ब को एक लेटर कंसीडर कर लो तो आपको असानी होजाए कि मतलब यहां पर करके आ रहे हो यह चार लेटर्स है और एक डब्बा जो है इनको आपस में रेंज कर रह तो बहुत पांच चीजों को आपस में रेंज कर लेंगे तो पूरा बनता है तो गुरूप को आपने एक कंसीडर करने है और जो बाकी बचें जितने हैं प्लस बन करो अब उन चीजों को आप अर इसका दूसरी हमेशा सवाल में आप हर इस टाइप के सवालों में देखो ग अब लिए आप चार बचें एक है तो फॉर प्लस फाइफ पांच चीजों को आरेंज करने कितने जरी कि होंगे फाइफ रेक्टोरिया फिर एक दूसी चीज भी कुसेडर करते हो दूसी चीज होती है कि यह वह वह बुद बिट आपस में रिज हो सकते हैं इसी को आप इसको इस तरह भी लिख सकता हूं अब आप आप आपने तो कुछ चीनिंग की नहीं है किये चैनि क्या चीनिग की होगी तो अरेंज कर सकते हो ना भी दबा दो नहीं हो गए दरम्यार में और ए और आई दरम्यार में डबे का मतलब यह ना सारे एम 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 एच टीडी आई तो नह इस तरह कर दो यह सी एस आप इसको एसी कर दो यह और निया वर्ड बन गया हालाके अपनी जवाब में मौझू है लिक्न जो डबा था उसमें आपने इसको आपस में रेंज कर दी है इसी तरीके से एक और बड़ बनाते हैं है इसको प्याइज कर दो अब यह दो अपनी सबसे पहले चाहर यह बचे हैं और एक यह है फॉर प्लस फाइफ चाहो तो लिखना उप्तर लिख सकते हैं इसको एक यह चाहर ऑगये और यह जो है यह पूरा आपने एक दर दिया तो फूर प्लस फैंश फाइफ पांच चीजों का रेंज करने के फाइफ टॉर्यल होते हैं लेकिन वह उनके होते हैं यहां पर डिफरेंट नहीं है यह दोधा कर दो यह जो पांच आपने आपने पस्पिए एक तो यह है यह तो डबा है यह पूरे यह लेटर यह सब रिपीट हो सकते हैं इसमें इसमें दो दफार है तो वैसे तो पांच चीज़ों को अर्च करने के फाइफ फैक्टोरी ने लेकर जब कोई चीज सेम हो तो अप उतने फैक्टरियों से डिवाइट कर देते तो यह तो पहली चीज़ोंगी दोसी जीज़िस मैंने क्या बताय थी कि डबे को वी तो आपस पर देंश कर सकते हो ना बबे के अंदर जो निख्वेटर तो कितने लेंटर साथ लेकिन लेकिन अगें सेविट्स करोगा जब साथ के साथ डिफरेंट यहां पर कोई शीज़ी सबसे पहली बात जो आपको गेमें रहना वह वर्ड ऐसा और उनीक वर्ड यह जिसमें को रिपिटिशन नहीं है कोई लेटर दो दफा नहीं आ रहा है सेंग यह वह जाएगा डॉटर आपको बोलें कि बताओ इसमें से कितने आप बना सकते जिनके मतलब हो या ना हो वह मैंटर नहीं तो क्या लिखो नंबर ओफ लेटर्स यहां पर हैं कितने सबसे पहली बात तीन तीन आठ लेटर्स हैं यहां पर कोई रिपिटिशन नहीं है तो पार्ट रन में नंबर आफ वर्ड्स आपको निकालने हैं कितने वर्ड्स बनेंगे सिंपल 8 प्रेट्टोरियल 8 प्रेट्टोरियल क्या होता है 5040 को मुल्टिप्लाइब कर दो 8 से यहां मैनूली कर सकते हो यह से तकि मेरे पास कैल्कुलेटर है मैं आपका दमाग नहाना चाहरा है यह जगा जिसमें वाविल्स आ रहे हैं एक साथ टोरा कंशिलर करते हैं पार्ट नोमर टू अबस्का नीयून है तो नहीं यहां पर हाणवब को नैसे यू simple these बागी आप नहीं कि यह हैं यह हैं पांच और इसको आपने क्या करना है इसको बन सब्सक्राइब बनाएं लिख सकते हो नमबर और और यहां पर तीन है नमबर और और यहां पर कितने हैं लेकिन अच्छा आप इंग्लिश में भी लिख सकते हों कि हमने वाविल जो हैं वो टाय करके गुरूप बना दिया उनको लेकिन जब आप यह डाइगरांड टायप की बनातों तो कॉंसाइप आपक लिए हैं वो समच जाएगा क्या करना चा यह हैं इसको एक कंसील रखो तो च्छे बने चेपर रेंज करने के कितने तरीके होते हैं उसक्स फैक्टोरियल चोब्स भी आप बहुत है आप सिंसे आंसर जो भी हैं भाह में लिख लेकिए पार्ट नमर टू होगा है पार्ट नमर चीमे में लिखा वह हैं हाव मेनी ओफ इसमें से कुछ ऐसे होंगे जो बिगन हो रहे होंगे जारा निकालते हैं कि ऐसे जो बिगन हो रहे हों डी से तो बिगन विद डी कैसे निकालेंगे आपके पास कोई भी साथ प्लेसिस होंगी एक यू जी एच पी ए और ये किस वाले केस पर बिलकुल आएगी क्योंकि दी से बिकन हो रहे हैं ना डाटर भी पहले हैं और बाकि सब बाद में और बाकि अर्य इस्ता निकालोगे डिफॉर्ट पॉसिबिटी है न यह यह हो जाए या एक सिच्वेशन में कि यहां बनेंगी तो कैसे निकालो कि इसाइब कितने तरीके हैं यहां पर कि तो साथ लेटर ने के बाद यहां पर कितने लेटर साथ लेटर लेंगे तो साड़ लेटर को फिर अरेंज करना कितने तरीके होंगे कितने नंबर वर्ट जाएंगे सेविन फेक्टोरियल जो के बराबर होता है फाइट थाउजन फॉट्टी के फिर लिखाव है हाव मेनी ओफ दी बिगिन विद डी और टी ऐसा पॉसिबल नहीं कि एक लेटर एक वर्ट में डी स्टार्ट में आ रहे है और टी वी स्टार्ट में आएगा अभी या वाला केस होगे और वाला केस तो पार्ट नंबर फॉर हो जाएगा कि बिगें विद दी और ती तो अब क्या शिचुशन बने गए यह सबसे पहले दी से बिगें हो तो मैंने आपको बता दिए यह पुजिशन फिक्स प्रिंसिपल लगाने के ज़रत नहीं डिर्ट प्रिंसिपल लएगा 65 सॉरी साथ है ना तो 7654321 कोई भी साथ लेटर यहां पर आ सकते हैं कोई अगर एक आगे या कोई भी छे आ सकते हैं चाहू तो यहां भी पर सकते हो कोई भी सेट्स 54321 सेंग यहां पर तो यह जाएगा सैविन फेक्टोरियर जोके बराबर होता है अब इन वर्ड में डी स्टार्ट में आ रहागा जो आपने उपर यहां अब एसे वर्ड होंगे जिसमें टी स्टार्ट में आ रहागा वादी और फिक्स कर लो फिर छे फिर पांच फिर चार फिर तीन फिर दो एगें प्रोड़क्ट फिंसिपल के जरी से सेवन फेक्टोरियल हो गया है अब देखो या तो यह वाला केस होगा या यह वाला केस होगा और आपको खुछ सवार में बता रहा है कि सम्रूल है लेकिन अब खुद भी समझ सकते यह बहुत है यह जिसमें पहले आ रहा है यह एकिसमें पहले यह तो नमबर और और टो निखालोगे नंबर और और वर्ड्स टोटल कितने आएंगे लिए दो चाहो तो जो बिगन हो रहें हो वहो दी और टी चे अमने सवाल के साट पे लिखा हो था तो प्लस पाइव यह तो आपके पास अरेजमेंट आ लेंगे अच्छा उसके बाद देखा है लेटर आर विल अकर एड़ फिफ्ट प्लेस ऐसे वर्ड्स बनाओ जिसमें आर जो है वह पांशी प्लेस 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 यह बिल्कुल इसी तरह निकलेगा सिच्विशन डिफरेंट है ले आप लोगों के है क्योंकि बाकी सारे जो हैं वह सेम है कोई इश्यू निया यहां पर आपको डिवाइट करना पर रहा होता है तो वान टू फ्री फॉर फाइब सेख्स सेवन एंट एंट है ना तो जो पांशी प्लेस है उस पर आ रहा है तो यह प्लेस फिल मतलब दो चीज फॉर लगी सवाल होता आपके पास को ऐसा वर्ट हो जिसमें रिपिटिशन आ रही हो और इसी वर्ड को चेंज करते हैं यहां पर फॉर एक की जगा दुबारा ती आ रहा है तो आप पॉस्सिप्लिटी करते हैं यही काम करते हैं मतलब आर के इलाबावा बाकी साथ हैं तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह नहीं है तो इसलिए डारेक्ट आपने प्रडॉक्ट पर लगाया कोई डिविजन लगाने की जरूरत नहीं है यह जाएगा है सैवन फेक्टोरियल सैवन फेक्टोरियल होता है पांच हजार चालिज तो मसला आपका हल सवाल आपका इसी पर आखरी पार्ट है आपने प्लेस पर आपने फिल करने अब देख लेते हैं वाविल्स आर एट इसेकंड फोर्थ एंड शेक्स प्लेस कोई श्रू नहीं है इसके अंदर ली असानी से हो जाएगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ तो पहली पुजिशन पर आगया तो यहां पर फिक्स हो गया है कि तीन वाविल्स है ठीकर मैंने एक अरेंजमेंट डिसक्स की जरूरी नहीं कि ए एई यू होगा ही एई बी हो सकता है यू ए इप वी हो सकता यह है यह वी हो सकता है तीन है इसको यह तो पहली बात यह वन आफ दर रहनें लिखिए तो अखर आप चेकर को बताना चाह रहे तो हम लिखते हैं कि वन उफ फिक्स्क्स मिन्हें करों दिए बढ़निया और यहां पे अले दिस्कुर्स करें यहां पर शुक्राइब कर दे इस तरह करना चाहर सब्सक्राइब जिस कंडा कर सकते हैं लेकिन मेरे पास नहीं नहींस सवाल सिस्टरीके से करवान है मैंने बता है पिपर में आप रेंडम भी जिस तरह करना चाहरे हो कर लो थोड़ा सा अगर अलग करने हो तो एक स्प्रेंग कर दो किया है कोई खुना नहीं अलग करना को बना नहीं करेगा असरती उसने को खुना यहां बीघय हो फाल इस थे सबस्क्राइब चाहरे तो आप इसको तरह को इस Measure यहां पर इतनी पॉसिबिलिटीटीज है ए यू यू ताइम है तो बहुत अच्छा आपको सॉलविशन माना जाहिए मैंने भी बता है पूरा कराची कर रहा होगा इसको त्री फैक्टॉरियल लेकर आप इस तरह करोगे तो आपकी जैदर होगी अब बात आई हैं पर यहां पर बहुत कर सकते हो मिन है कोई पर तो इस तरह करें आप पिछ कर सकते एंश Sprigy कर सकाथिए हैं अब अब्याब करोगे तो चार एक आधो अब अलग करना चाहो तो आप लिखो नंबर ओफ वर्ड्स ऐसे वर्ड्स जिसमें वाविल्स सेकेंट फोर्थ फिफ लेजते हैं तो क्या होगा सबसे पहली बात वाविल्स आपस में रेज़ करने के कितने तरीके होंगे थ्री फैक्टोरियल और पांच मॉस्टेंट्स हैं तो अब आपस में से तो यह बन जाएगा बैसिक्स फैक्टोरियल मतलब 720 और यह आपके बास सवालों करो के डिटेले में आपनों का एल्फाबेट वाले सारे सवाल करवा दियें कोई भी कंफीजन हो तो आप लोग पूसकते हो अलाफिस मैं इनके आंसर लिख देता हूं इस ही कांसर लिखना बागी तो मैंने सब्सक्राइब करने से मटिप्लाइब करना गब तो क्या आता है वन फॉर्टिफॉर यह हो जाएगा 288 तो बारह फॉर्टिफॉर आप लगाओ और 92 32 432 432 के बाद चार हजार थीनसो लीस आए यह रहू है यह मसलब में ने हल कर दिये इसका भी आंसर नहीं यह डबा नहीं है यह आंसर नहीं थे आंसर वह आवां था ठीक है अला आफिस